Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SBI PO pre के कुछ रियल क्वेश्चंस। और ये पेपर हुआ था 7/7/2018 को, जुलाई में ये पेपर हुआ था। इसके रियल क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो क्लास में। और ये क्वेश्चन सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम हो या PO के एग्जाम हो, उन सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी और ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये पैराजम्बल का एक क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चंस नॉर्मली प्री एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि मेंस एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो थोड़े से ज़्यादा ट्रिकी और ज़्यादा लेंदी होते हैं। ठीक है, ये एक बेसिक पैराजम्बल का एक क्वेश्चन है। तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें देखिए एक पार्ट ये दिया है यहाँ पर जो कि बोल्ड में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, और बाकी के जो पार्ट हैं उनको अनबोल्ड करके लिखा गया है, जिसको A B C D इस तरीके से लेटर के द्वारा सिग्निफाई उसमें किया गया है। तो इसमें आपको करना क्या है, इस पैरा को आपको इस पर्टिकुलर सेंटेंस से स्टार्ट करना है। मतलब आपका जो पैरा स्टार्ट होगा वो यहीं से स्टार्ट होगा, इसकी पोजीशन जो होगी वो चेंज नहीं होगी, ये एज it is रहेगा जिसको हमने 1 से इंडिकेट किया है। और जो A B C D जो है उनको आपको रीअरेंज करना होगा, और रीअरेंज करके जो पैरा बनेगा आपका, कोहेरेंट पैरा बनेगा, वो आपका आंसर होगा। ठीक है, तो इसमें आपको क्या करना है, आपको लॉजिक अप्लाई करना है। देखिए मैं बताता हूं किस तरीके से। चाइनीज ऑफिशियल्स से, ठीक है, चाइनीज के ऑफिशियल्स कहते हैं, चाइना के ऑफिशियल्स कहते हैं, क्या कहते हैं कि अब देखिए यहां से आप लगाएंगे, मतलब इसके बाद आपको क्या चाहिए, एक स्टेटमेंट चाहिए, क्योंकि चाइनीज ऑफिशियल से का मतलब है कि वे क्या कहते हैं, तो वो जो कहते हैं वो एक स्टेटमेंट के फॉर्म में होगा। तो इसलिए इसके आगे आपको एक स्टेटमेंट चाहिए, ना कि वर्ब। अब देखिए इसमें वर्ब लगी हुई है, ठीक है, इसमें देखिए इसमें लो लगा हुआ है, और इसमें देखिए the word economy लगा हुआ है जो कि एक नाउन है। इसके आगे आपको एक स्टेटमेंट चाहिए कि वो क्या कहते हैं। ये कॉमन सेंस है, ये कॉमन लॉजिक है। ठीक है, चाइनीज ऑफिशियल से, तो इसके बाद आप ये वाला सेंटेंस लगा सकते हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ हैज। अब चूंकि यहां पर हैज लगा हुआ है तो इसके बाद आप क्या लगाएंगे, एक सिंपल सा कॉमन सेंस है कि इसके बाद आप V3 verb की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म किसमें आ रही है, इसमें आ रही है। ये पार्ट किसमें है, ए में। यानी सबसे पहले क्या आएगा, सी, और उसके बाद क्या आएगा, ए। ठीक है, अब सी और ए का इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है। यदि सी और ए के 2 या 3 या 4 कॉम्बिनेशन होते तो फिर आप पूरे सेंटेंस को पढ़ते, लेकिन ट्रिक क्या है, जैसे ही आपको 2 लेटर का कॉम्बिनेशन मिलता है वही आपका सही आंसर है, लेकिन थोड़ी सी उसमें श्योरिटी आपको होनी चाहिए, और ये श्योरिटी आएगी आपको प्रैक्टिस करके।
तो यहां पर आपका सही आंसर होगा C A C A B D, क्योंकि सी ए का और कोई ऑप्शन नहीं है। और लॉजिकली ये बात प्रूव हो गई यहां पर कि चाइनीज ऑफिशियल से के बाद इकोनॉमिक ग्रोथ हैज ही आएगा, हैज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी, तो ड्रॉप्ड ही आ सकता है, कोई दूसरा वर्ड नहीं आ सकता। तो इसलिए इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना है और जब आप क्वेश्चंस को करें तो आपको अपने आंसर को जस्टिफाई करना आना चाहिए, आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि इसका आंसर केवल यही हो सकता है और कुछ इसका आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। और वो बेस्ड होना चाहिए, आपका जो आंसर बेस्ड होना चाहिए वो लॉजिक पर बेस्ड होना चाहिए। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आप करते हैं तो कम से कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को आप कर पाएंगे और यही आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि कम से कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चंस को करें, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं है कि सारे वर्ड्स आपको आते हों, ये जरूरी नहीं है कि उस सेंटेंस का, उस पर्टिकुलर सेंटेंस का मीनिंग आपको पता हो, आपको सिंपल कॉमन सेंस और सिंपल लॉजिक आपको अप्लाई करना है। अब देखिए कुछ और सेंटेंस हम देखते हैं यहां पर, ये है इसके options. I think it is a shame that, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि एक शर्मनाक चीज है, एक शर्मनाक बात है, ठीक है। वो बात क्या है, वो स्टेटमेंट क्या है, वो इसके आगे आएगा, ठीक है। तो I think it is a shame that, यहां पर आप ये लगा सकते हैं सम फॉरेन लैंग्वेज टीचर्स, क्योंकि यहां पर दैट के बाद आप कुछ बोलेंगे, आप कुछ स्टेट करेंगे, तो जब आप कुछ बोलेंगे तो एक सेंटेंस के फॉर्म में बोलेंगे और वो जो सेंटेंस स्टार्ट होगा वो एक सब्जेक्ट से स्टार्ट होगा, जिसको हम बोलते हैं डूअर। तो इसमें एक डूअर दिया हुआ है some foreign language teachers. I think it is a shame that some foreign language teachers. अब सम फॉरेन लैंग्वेज टीचर तो एक सब्जेक्ट हो गया, अब इसके बाद वर्ब आपको चाहिए, तो वर्ब किसमें है, देखिए इससे हम मिला के देखते हैं। Studied with a native speaker, some foreign language teachers studied with a native speaker, college without. अब यहां से इसका कोई सेंस नहीं बन रहा, ठीक है। यहां से इस सेंटेंस को इस सेंटेंस के साथ आप जोड़ सकते हैं, सम फॉरेन लैंग्वेज टीचर्स को इसके साथ आप जोड़ सकते हैं, लेकिन इसके आगे कोई सेंस नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसलिए अब इसको हम ऑप्शन से जोड़ कर देखते हैं, some foreign language teachers college without, यहां भी कोई सेंस नहीं बन रहा, क्योंकि टीचर्स के बाद ये एक सब्जेक्ट है और इस सब्जेक्ट के बाद आपको क्या चाहिए, आपको एक वर्ब चाहिए, ठीक है। तो स्टडीड एक वर्ब है, लेकिन इससे कोई सेंस नहीं बन रहा। कॉलेज जो है वो वर्ब नहीं है। अब इसमें ये वाला पार्ट जुड़ सकता है क्योंकि वर जो है वो इसमें वर्ब है। Some foreign language teachers were able to graduate from, यहां से इसका एक सेंस बन रहा है, were able to graduate from. अब हम ग्रेजुएशन जो करते हैं वो कहां से करते हैं, कॉलेज से करते हैं, एक सिंपल सा कॉमन सेंस है, ठीक है। तो इसके बाद सम फॉरेन लैंग्वेज टीचर्स जो है उसके बाद आएगा, यानी ए के बाद आएगा डी और डी के बाद आएगा सी।
ए के बाद आएगा डी, डी के बाद आएगा सी, ए डी सी का एक कॉम्बिनेशन इसमें बनेगा और ए डी सी का जो कॉम्बिनेशन है वो केवल एक ही है और इसका आंसर होगा सेकंड। ठीक है, इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है टेस्ट सीरीज के थ्रू। जितनी अच्छी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप कमांड कर सकते हैं। अब देखिए एक ये क्वेश्चन है और इसके क्वेश्चंस को हम पढ़ते हैं। The Gita is a spiritual philosophy, ठीक है, एड्रेस टू ऑल। देखिए यहां पर the Gita is a spiritual philosophy, Gita जो है वो एक स्पिरिचुअल फिलोसफी है and it is address to all, मतलब गीता में जो कुछ लिखा हुआ है वो एक व्यक्ति के लिए नहीं लिखा हुआ है, वो पूरे संसार के जितने भी व्यक्ति हैं, जितनी भी मानव जाति है, उन सभी को वो उसमें एड्रेस किया गया है और ये बात सही है। ठीक है, तो इसलिए फर्स्ट के साथ, यानी ये जो फर्स्ट है इसके साथ ये जो कॉम्बिनेशन है एड्रेस टू ऑल, ये सही है। अब चूंकि यहां पर एक सेंटेंस, यहां तक एक सेंटेंस बन गया, अब यहां पर क्या लिखा है एंड, यानी यहां से एक दूसरा सेंटेंस जोड़ा जा रहा है, तो ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ये लॉजिकल कॉम्बिनेशन है। And we know that there are all kinds of people, हमें पता है कि there are के सभी तरह के लोग होते हैं इस दुनिया में। There are all kind of people, each kind differing quite significantly from the other. ये बात बिल्कुल सही है कि 10 तरह के लोग हैं, 50 तरह के लोग हैं, तो 50 तरह के लोगों की शक्ल सूरत, उनका माइंड, उनका सोचने का तरीका, उनके साइकोलॉजी, वो सब कुछ दूसरे व्यक्ति से पूरी तरीके से अलग होती है। ठीक है, तो इस पूरे सीक्वेंस को हमने पढ़ा और ये जो पूरा सीक्वेंस है, ये पूरा सेंटेंस है, ये ऑलरेडी सही है और इसमें किसी अरेंजमेंट की ज़रूरत नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा नो अरेंजमेंट रिक्वायर्ड। ये हम SBI PO के 7/7/2018 के रियल क्वेश्चंस कर रहे हैं और ये मोस्ट रीसेंट पैटर्न है, क्योंकि 7/7/2018 का मतलब है कि मोस्ट रीसेंट, इससे रीसेंट कुछ नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये है कि ये जो पैटर्न है ये करंट ट्रेंड है, ये करंट पैटर्न है। ठीक है, इस तरह का पैटर्न को आपको सीखना है। और जैसे प्री एग्जाम होता है उसमें 30 क्वेश्चन होते हैं, तो 30 में से 7 या 8 या मैक्सिमम 10 क्वेश्चन पैसेज के रहते हैं, बाकी सारे क्वेश्चन इसी तरीके के होते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और इसमें 20-22 नंबर, 30 में से 20-22 नंबर आप आसानी से ला सकते हैं यदि आप अच्छी प्रैक्टिस करते हैं। और 20-22 नंबर का मतलब है कि कट ऑफ से 4 गुना ज़्यादा, कट ऑफ से 4 गुना ज़्यादा आप सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ आप आसानी से निकाल सकते हैं यदि आप सही स्ट्रेटजी फॉलो करें। सही स्ट्रेटजी ये है कि आपको पैसेज को सबसे बाद में करना है, पहले इस तरह के क्वेश्चंस करना है, और पैसेज को करना भी है तो उसकी वोकेबलरी जो पार्ट है वो करना है सबसे पहले, उसके बाद आपको क्वेश्चन पार्ट पर जाना है यदि टाइम आपको अलाउ करता है तो।
अब हम देखते हैं, देखिए ये फिलर के क्वेश्चन है और ये भी इसमें अफेयर, फंक्शन, ओमिशन, ये ऑप्शंस दिए हैं, स्टेटमेंट्स और डिस्क्रिशन। तो इसको पढ़ते हैं हम। They would like local authorities to be given, इसको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। They would like, वे लोग ऐसा चाहेंगे। They would like मतलब वे लोग ऐसा चाहेंगे। वे लोग क्या चाहेंगे कि local authorities to be given, मतलब लोकल अथॉरिटी, अब देखिए यहां पर देखिए टू बी गिवन क्या है, टू बी गिवन जो होता है वो पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन होता है। पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन का मतलब है कि इसमें जो सब्जेक्ट होगा वो रिसीवर होगा एक्शन का। लोकल अथॉरिटी कोई काम नहीं करेगी, लोकल अथॉरिटी के ऊपर कोई काम होगा, ठीक है। तो इस सेंटेंस का मतलब क्या निकला अगर ऐसा हम अप्लाई करें तो इसको, they would like, वे लोग चाहेंगे कि local authorities to be given, मतलब लोकल अथॉरिटी को ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए। Local authorities to be given greater, greater क्या दी जा सकती है? लोकल अथॉरिटी को हम क्या दे सकते हैं? क्या हम अफेयर्स दे सकते हैं? नहीं, अफेयर्स का कोई सेंस ही नहीं है। क्या हम फंक्शंस दे सकते हैं? नहीं। हम उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं, ठीक है। ओमिशन नहीं, स्टेटमेंट नहीं, मतलब इन चारों वर्ड का कोई सेंस नहीं निकल रहा, इन चारों ही वर्ड का, ठीक है। अफेयर्स उनको हम देंगे, फंक्शंस हम उनको देंगे, ओमिशन मतलब किसी चीज को काटना हटाना, या उनको हम स्टेटमेंट देंगे। तो इन चारों ही वर्ड्स का कोई सेंस नहीं बन रहा। और ये जो मैं सेंस की बात करता हूं कि मैं जैसे कह रहा हूं कि इन चारों ही वर्ड्स का कोई सेंस नहीं बन रहा, तो ये चीज आपको आती है रीडिंग से। जब आप रीडिंग करते हैं हिंदू न्यूज़पेपर की और इकोनॉमिक टाइम न्यूज़पेपर की, तो ये जो सेंस आपके अंदर क्रिएट होता है कि कहाँ किस सेंटेंस में कौन सा वर्ड फिट हो सकता है, ये आपको आता है रीडिंग से। इसीलिए जितने भी आपने फैकल्टी मेंबर्स देखे होंगे जो यूट्यूब पर पढ़ाते हैं या कहीं पर भी पढ़ाते हैं, वो ये चीज़ सजेस्ट करते हैं कि you should read as much as possible, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप रीडिंग करें और ज़्यादा से ज़्यादा उसका सेंस निकालने की कोशिश करें, वर्ड्स को कंबाइन करने की कोशिश करें कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जाता है। तो यहाँ पर अब आखिरी का जो वर्ड बचा वो वर्ड बचा डिस्क्रेशन। डिस्क्रेशन क्या होता है? डिस्क्रेशन ये होता है कि डिस्क्रेशन का मतलब होता है फ्रीडम टू टेक डिसीजंस, ठीक है। तो यहां पर वे लोग चाहते हैं, they would like, वे लोग चाहते हैं कि लोकल अथॉरिटीज को ज्यादा दिया जाए। ज्यादा क्या दिया जाए? ज्यादा उनको फ्रीडम दी जाए ताकि वो ज्यादा बेटर और ज्यादा सही डिसीजन ले सकें, ठीक है। To be given greater discretion as to, as to मतलब इसके रिगार्डिंग, एस टू का मतलब होता है इस चीज के रिगार्डिंग, किस चीज के रिगार्डिंग? इस चीज के रिगार्डिंग, ठीक है। How the money is spent, पैसा कैसे खर्च किया जाता है, उनके पास जो बजट है उस बजट को वो किस तरीके से खर्च करते हैं, इसके रिगार्डिंग उनको ज्यादा डिस्क्रेशन दिया जाए, ज्यादा पावर ऑफ जजमेंट उनको दिया जाए, ठीक है।
तो यहां से आपका जो सेंस बन रहा है वो पूरे तरीके से सही बन रहा है और इसमें जो आंसर होगा वो होगा आपका 5। I hope you understand this question. चलिए इसके आगे हम देखते हैं, ये है क्वेश्चन नंबर 5 और ये है इसके ऑप्शंस, आप देख सकते हैं 5 ऑप्शन दिए हैं इसमें। In a 10 billion year old galaxy there should have been ample. Ample word को हम किसके साथ नॉर्मली जोड़ते हैं? Ample supply, ample advocacy, ample surveillance, ample opportunity, ample negligence. Ample को हम दो वर्ड्स के साथ नॉर्मली जोड़ते हैं, एम्पल अपॉर्चुनिटी और एम्पल सप्लाई, क्योंकि एम्पल का अर्थ होता है पर्याप्त। ठीक है, तो कहीं पर भी आप न्यूज़पेपर में देखेंगे, किसी मैगजीन में देखेंगे तो आपको एम्पल जो वर्ड है अपॉर्चुनिटी के साथ, सप्लाई के साथ नॉर्मली मिलेगा। एम्पल स्पेस भी हम बोलते हैं, एम्पल स्पेस। ठीक है, तो ये यहां पर मैंने एक कॉमन सेंस अप्लाई किया कि इन वर्ड्स के साथ एम्पल वर्ड जाता है। अब इन दो वर्ड्स में से कौन सा वर्ड आ सकता है ये थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। In a 10 billion year old galaxy there should have been ample opportunity लगा के देखते हैं, opportunity for at least one species to escape. देखिए यहां पर अपॉर्चुनिटी ही आएगा क्योंकि एस्केप जो वर्ड है, आप एस्केप तभी कर सकते हैं जब आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिलेगी। कहीं से भी, किसी भी जगह से यदि आप एस्केप करते हैं, ठीक है, वहां से बच के निकलते हैं, तो वो होगी एक अपॉर्चुनिटी, वो सप्लाई नहीं हो सकती, वो अपॉर्चुनिटी होगी, एक मौका होगा आपके लिए। ठीक है, तो without reading the complete sentence I can say that this is the right answer. Opportunity यहां पर इसका सही आंसर होगा। इसको थोड़ा सा पूरा पढ़ते हैं हम। For at least one species to escape its own mass and to spread across the stars filling every niche. तो इसका मतलब यह है कि जो 10 बिलियन ईयर ओल्ड गैलेक्सी है उसमें से कम से कम एक स्पीसीज को तो ये अपॉर्चुनिटी होगी कि वो अपने मैस से बाहर निकले और स्टार्स के बीच में चला जाए। थोड़ा सा टेक्निकल ये सेंटेंस है, लेकिन यदि सेंस देखें तो इसका अपॉर्चुनिटी इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, और ये हैं इसके options. In the same amount of time it would take me to correct all the in your report, I could write a better report myself. इसी अमाउंट में, इसी टाइम में मैं एक अच्छी रिपोर्ट राइट कर सकता हूं और करेक्ट कर सकता हूं। Correct in your report, correct हम किस चीज को करते हैं? क्या हम करेक्ट प्रॉब्लम्स को करते हैं? नहीं। क्या हम करेक्ट एक्यूरेसीज को करते हैं? नहीं। क्या हम करेक्ट ऑब्स्टिकल्स को करते हैं? नहीं, क्योंकि ऑब्स्टिकल्स का अर्थ होता है अवरोध या बाधा है, और डिस्प्यूट को करेक्ट करते हैं? नहीं। हम हमेशा मिस्टेक को करेक्ट करते हैं। ठीक है, तो हमने यहां पर देखा एक कीवर्ड कि करेक्ट, और करेक्ट हम करते हैं मिस्टेक को, तो यहां पर आंसर होगा आपका फर्स्ट।
आगे देखते हैं question number 7, I have recently used the service of his agency to book a cruise in the Mediterranean. Mediterranean में जो क्रूज होता है, जो शिप होता है, उससे जब हम जाते हैं तो वो सारी चीज़ें आती हैं, वो सारी चीज़ें आती हैं आपकी ट्रैवल में। जैसे आपने सुना होगा ट्रैवल एजेंसी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ट्रैवल एजेंसी, क्योंकि ट्रैवल एजेंसी ही आपको क्रूज पर भेजती है, उसके थ्रू आप विदेश यात्रा पर जाते हैं, ठीक है। इनकर्जन जो होती हैं वो छोटी छोटी शॉर्ट ट्रिप्स होती हैं, तो ये सूटेबल नहीं रहेगा। डिपोर्टेशन, किसी को बाहर निकालना, देश से जब बाहर निकालते हैं किसी व्यक्ति को तो उसको हम बोलते हैं डिपोर्टेशन। ट्रांसफर, मूवर, ये नहीं आएंगी। ट्रांसफर एजेंसी मूवर एजेंसी नहीं होती, वो ट्रैवल एजेंसी होती है जो क्रूज पर आपको भेजती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ट्रैवल। चलिए आगे एक क्वेश्चन देखते हैं। A true of the resources involved in sport would include the unpaid labour services. आपको केवल एक कीवर्ड पकड़ना होता है। देखिए यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर हम बोल रहे हैं अनपेड लेबर सर्विसेज। अब लेबर सर्विसेज दो तरीके की हो सकती है, अनपेड और पेड। इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, इसका मतलब हम रिसोर्सेज का क्या कर रहे हैं, रिसोर्सेज का एस्टिमेशन कर रहे हैं। जब हम अनपेड और पेड के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम रिसोर्सेज को मेजर कर रहे हैं, उसको एस्टिमेट कर रहे हैं कि कौन से रिसोर्सेज पेड हैं, कौन से अनपेड हैं, ठीक है, उनको हम मेजर कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक सिंपल सा यदि आप लॉजिक अप्लाई करें तो estimation will be the right answer here. तो यहाँ पर ये कुछ क्वेश्चन हैं फ्रेज रिप्लेसमेंट के, और इसको देखते हैं। Both Ayurvedic and herbal products, चूंकि दो इसमें सब्जेक्ट हैं, एक आयुर्वेदिक हो गया और एक हर्बल प्रोडक्ट हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। गेन्ड सही है, V3 है तो सही है, ठीक है। तो हैव का जो ऑप्शन है वो इसमें एक ही है, आंसर होगा सेकंड। ये रियल क्वेश्चंस हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 हो गया, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, ये इसके ऑप्शंस हैं। He said to, देखिए यहां पर टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको चाहिए, ठीक है। Have verb की फर्स्ट फॉर्म है, हैड नहीं है, हैड तो थर्ड फॉर्म है, तो इसलिए हैड नहीं आएगा। यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको चाहिए और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है हैव, और जब हैव लगाएंगे तो थर्ड फॉर्म आ जाएगी। यहां पर थर्ड फॉर्म पहले से लगी हुई है, तो यहां पर आंसर होगा आपका third. He said to have defrauded many people of lakhs of rupees till date, मतलब वह इस बात से दुखी है कि उसने अब तक लाखों, मतलब हजारों लोगों को लाखों रुपए का फ्रॉड किया है, घोटाला किया है, इस बात से वो दुखी है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा थर्ड।
Next sentence देखते हैं, ring network technology requires many wiring and it is not feasible for connection to many nodes. इसमें हम ऑप्शन देखते हैं, क्या ऑप्शंस हैं। देखिए रिंग नेटवर्क टेक्नोलॉजी जो है, इसमें हम बेसिकली बात किसकी कर रहे हैं, हम इसमें फैक्ट की बात कर रहे हैं कि रिंग नेटवर्क टेक्नोलॉजी ऐसा कर सकती है या इसके ये ये रिक्वायरमेंट होते हैं। तो यहां पर हम फैक्ट की बात कर रहे हैं। फैक्ट और यूनिवर्सल ट्रुथ जो होते हैं वो प्रेजेंट सिंपल टेंस में आते हैं। अब रिंग नेटवर्क टेक्नोलॉजी जो है ये सिंगुलर है, तो यहां पर आपको एस चाहिए, ठीक है, लेकिन वायरिंग जो है ये काउंटेबल नहीं है, इसलिए मैनी यहां पर नहीं आएगा। इसका मतलब यहां पर आपको इसको रिप्लेस करने की जरूरत है। अब आपको क्या करना है, एस वाला ऐसा रिक्वायर देखना है जिसमें एस लगा हो, ठीक है। तो इसमें एस नहीं लगा तो ये हट गया, इसमें एस नहीं लगा ये हट गया, इसमें एस नहीं लगा ये हट गया, आंसर आ गया 4, ठीक है। तो और रिक्वायर्स के साथ देखिए इसमें lot of wiring, lot of wiring आप कह सकते हैं, लेकिन मैनी वायरिंग नहीं कह सकते। तो उस हिसाब से भी ये सेंटेंस आपका सही हो गया। और रिक्वायर में एस लगा हुआ है तो ये भी सही हो गया। हम यहाँ रिक्वायर्ड क्यों नहीं बोलेंगे, रिक्वायर्ड इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि पास्ट इंसिडेंट की हम बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ हम एक फैक्ट को बता रहे हैं, यहाँ हम एक फैक्ट को एक्सप्रेस कर रहे हैं कि ऐसा होता है और ऐसा हमेशा होता है। तो ये एक फैक्ट है और इसको हम प्रेजेंट सिंपल टेंस में लिखेंगे। और चूंकि रिंग नेटवर्क टेक्नोलॉजी जो है वो सिंगुलर है, तो इसलिए प्रेजेंट सिंपल टेंस की जो वर्ब होगी उसमें हम एस लगाएंगे, और एस वाला जो सेंटेंस है वो एक ही है, तो इसलिए इसका श्योर शॉट जो आंसर होगा वो होगा फोर्थ। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि थोड़ा सा उनको सही लगा तो वो तुक्का मार देते हैं, या एक गैस वर्क करते हैं। तो गैस वर्क आपको नहीं करना है, पूरे तरीके से जब आप श्योर हैं, 100% श्योर हैं, तभी आंसर्स को टिक करना है, और पूरे लॉजिक 2 या 3 पैरामीटर्स पर आपका आंसर सही होना चाहिए। ग्रामेटिकली भी वो सही होना चाहिए और लॉजिकली भी सही होना चाहिए। यदि इन 2 पैरामीटर्स पर आपका आंसर सही लग रहा है तो फिर आप उस आंसर को आप लगा सकते हैं। तो ये आपकी अप्रोच होनी चाहिए, ठीक है। इस अप्रोच से करते हैं तो 30 में से 18 से 20 मार्क्स आपको कोई नहीं रोक सकता, आप आसानी से इतना अचीव कर सकते हैं। और 30 में से प्री में 18 या 20 नंबर आपके आ जाते हैं तो आपका ना केवल सेक्शनल बल्कि ओवरऑल कट ऑफ भी हंसते हंसते निकल सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, और जो चीज़ें मैंने बताई हैं, जो कॉमन सेंस अप्रोच, जो लॉजिकल अप्रोच मैंने बताई है, इनको आपको अप्लाई करना है और एग्ज़ाम में सफलता अपनी सुनिश्चित करनी है। तो इसी के साथ इस वीडियो क्लास को मैं ख़त्म करता हूं और अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Till then bye and have an awesome day. Thank you.